नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, एशियन गेम्स में हमारे इंडियन फुटबॉल को इंक्लूड कराने में, हमारी इंडियन टीम को भेजने के लिए गवर्नमेंट को बनाने में हमारी जनता का बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि ट्विटर पर ट्रेंडिंग कर गया था फुटबॉल इन एशियन गेम्स। तो दोस्तों, अब मैं आपको इस वीडियो में हमारे फुटबॉल का क्वालिफिकेशन से लेकर फाइनल तक मेंस और वुमेन्स का सारा Schedule बताने वाला हूं कि कब से फुटबॉल शुरू होगा और कब इसका फाइनल खेला जाएगा। दोस्तों, वैसे एशियन गेम्स जो हैं 2023 23 सितंबर से शुरू होने वाले हैं, लेकिन जो फुटबॉल के इवेंट्स हैं वो 19 सितंबर यानी कि पहले से ही शुरू हो जाएंगे, दो तीन दिन पहले से। तो चलिए स्क्रीन पर चलते हैं, मैं आपको पूरी जानकारी देता हूं। दोस्तों, स्क्रीन पर जाने से पहले इस वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और पहाड़ी ब्रदर्स को थोड़ा सा सपोर्ट करें। चलिए चलते हैं मेरी स्क्रीन पर दोस्तों। तो सबसे पहले फुटबॉल देख लेते हैं। इसमें मैं आपको बता दूं, जो एम कैटेगरी होगी वो मेंस के लिए होगी एंड जो डब्ल्यू कैटेगरी आएगी वो वुमेन्स के लिए होगी, ठीक है। तो कंफ्यूज मत होइएगा। चलिए बढ़ते हैं सबसे पहले दिन 19 तारीख के लिए 19 सितंबर ट्यूसडे को कौन सा इवेंट होने वाले हैं। दोस्तों, ये session F B L zero one जिसमें एक इवेंट है मेंस का ग्रुप ए का, चाइना वर्सेस इंडिया का ये इवेंट होगा। शाम को साढ़े सात बजे चाइना के हिसाब से है, ढाई घंटे आप सब में कम कर लीजिएगा, यानी कि लगभग पाँच बजे इंडिया का पहला फुटबॉल का एशियन गेम्स में इवेंट खेला जाएगा 19 सितंबर को। सेकंड यहां पर सेशन होगा F B L zero one जिसमें मेंस ग्रुप बी का इवेंट होगा, Vietnam versus Mongolia and Saudi Arabia versus Iran का। तो ये टाइमिंग देख लीजिए, चार बजे चाइना के हिसाब से एंड साढ़े सात बजे चाइना के हिसाब से ये इवेंट होने वाला है। और 19 तारीख को ही ग्रुप ए में से बांग्लादेश वर्सेस it's Morocco का मैच होने वाला है। ये लगभग चार बजे का टाइम है चाइना का, it means लगभग डेढ़ बजे के आसपास इंडिया के अनुसार ये शुरू हो जाएगा। और अगले ग्रुप सेशन की बात करें तो जिसमें F B L zero five zero four यानी कि फिफ्थ और सिक्स्थ नंबर का मैच होगा। ये चार बजे ग्रुप ई के मेंस ग्रुप ई में से होगा, Bahrain versus Thailand and Korea versus Kuwait का ये इवेंट होगा चार बजे एंड साढ़े सात बजे चाइना के हिसाब से। एंड नेक्स्ट की बात करें F B L zero five यानी कि मेंस इवेंट ही होंगे, जिसमें सेवंथ और एट्थ मैच होने वाला है फुटबॉल का, जो कि चार बजे और साढ़े सात बजे होगा, यानी कि North Korea versus Chinese Taipei और इंडोनेशिया वर्सेस कजाकिस्तान के बीच में होगा। तो ये Day 1 का पूरा Schedule हो गया। अब बढ़ते हैं डे टू यानी कि ट्वेंटी, अ, सितंबर की तरफ, वेडनेसडे को। वेडनेसडे को सिर्फ आपको दो ही इवेंट देखने को मिलेंगे, नाइन्थ, टेंथ एंड इलेवंथ, तीन मैच होने वाले हैं, जिसमें men's category C and men's category D में होगा। मेंस सी में होने वाला है Uzbekistan versus Afghanistan and Syria versus Hong Kong China के बीच में होगा चार बजे और साढ़े सात बजे।
चाइना के हिसाब से, ठीक है। और मेंस मेंस ग्रुप डी का इवेंट होगा जापान वर्सेस कतार के साथ साढ़े सात बजे ग्रुप डी का ये इवेंट है। चलिए बढ़ते हैं थर्ड डे की तरफ, यानी कि 21 सितंबर की तरफ। तो 21 सितंबर को दोस्तों काफी सारे इवेंट्स होने वाले हैं। सबसे पहले आप F B L zero eight का देख लीजिए। Twelfth number match men's group A में होगा, जिसमें इंडिया भी है ग्रुप ए में। तो मोरक्को वर्सेस चाइना का ये इवेंट होगा। एंड थर्टींथ मैच होने वाला है मंगोलिया वर्सेस सऊदी अरेबिया का चार बजे। फोर्टींथ मैच होगा साढ़े सात बजे ईरान वर्सेस वियतनाम के हिसाब से होगा। And F B football L zero one zero की बात करते हैं, यानी कि टेंथ, जिसमें फिफ्टींथ नंबर का मैच होगा चार बजे इंडिया वर्सेस बांग्लादेश। चार बजे चाइना का हिसाब है, यानी कि लगभग एक डेढ़ बजे इंडिया के हिसाब से ये मैच हो जाएगा शुरू इंडिया का 21 सितंबर को, ठीक है। मैं आपको इंडिया का भी बता रहा हूं बीच बीच में इंडिया का टाइम। चलिए एफ बी इलेवन यानी कि जिसमें सिक्सटीन और सेवनटीन नंबर के मैच आ रहे हैं, कुवैत वर्सेस बहरीन के बीच में ये इवेंट होगा। And seventeenth number match Thailand versus Korea का होने वाला है। एंड 21 तारीख को ही डे थ्री में अट्ठारहवां और उन्नीसवां मैच होगा Taipei versus Indonesia and Kazakhstan versus North Korea के बीच में चार और साढ़े सात बजे ये बीच में मुकाबला होगा। And group women's group B and women's group C, women's के इवेंट भी शुरू हो जाएंगे, जो कि पहला मैच होगा वुमेन्स इवेंट का, जिसमें ताइपाई वर्सेस इंडिया, इंडिया का पहला ही मैच होगा, जो कि इक्कीस तारीख को साढ़े सात बजे, it means लगभग पांच बजे के आसपास इंडिया का ये इवेंट खेला जाएगा, Chinese Taipei versus India women's में। एंड वुमेन्स ग्रुप सी में नॉर्थ कोरिया वर्सेस कंबोडिया का मैच होगा, जो कि चार बजे का जिसका टाइम है चाइना के अकॉर्डिंग। चलिए आगे बढ़ते हैं बाईस ट्वेंटी टू सितंबर की तरफ। ट्वेंटी टू सितंबर में मेंस ग्रुप सी से पहले दो इवेंट होने वाले हैं, Afghanistan versus Syria and Hong Kong versus Uzbekistan चार बजे एंड साढ़े सात बजे respectively. And match number sixteen F F B L sixteen की तरफ चलते हैं। मेंस इवेंट होगा, मैच नंबर बाईस है मेंस इवेंट का, कतार वर्सेस पैलेस्टाइन, जो कि ये मैच साढ़े सात बजे होगा चाइना के हिसाब से। मैच नंबर सेवनटीन में वुमेन्स ग्रुप ए है, यानी कि चाइना वर्सेस मंगोलिया साढ़े सात बजे होने वाला है ये बाईस तारीख को ही। एंड बाईस तारीख को फोर्थ एंड फिफ्थ मैच होगा वुमेन्स ग्रुप डी का, जिसमें Vietnam versus Nepal and Japan versus Bangladesh खेलने वाले हैं दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं। बाईस तारीख को ही एफ बी एल नाइनटीन यानी कि six and seventh women's group E का इवेंट है, जिसमें Hong Kong versus Philippines and Korea versus Morocco होने वाला है शाम चार एंड साढ़े सात बजे रिस्पेक्टिवली दोनों मैचेस का। चलिए बढ़ते हैं चौबीस सितंबर यानी कि संडे का दिन है, संडे को काफी सारे इवेंट्स हैं। जैसे कि आप देख लीजिए एफ बी एल ट्वेंटी यानी कि twenty three match men's event group A, जिसमें आप साढ़े सात बजे देख सकते हैं China versus Bangladesh. Group B चौबीसवां मैच साढ़े सात बजे Vietnam versus South, uh, Saudi Arabia and twenty fifth match men's group B साढ़े सात बजे Iran versus Mongolia and twenty six match साढ़े सात बजे इट्स मोरक्को वर्सेस इंडिया शाम साढ़े सात बजे, साढ़े सात यानी कि लगभग, अ, पाँच बजे के आसपास होगा, ठीक है। सत्ताईसवां मैच मेंस ग्रुप एफ चार बजे होने वाला है कजाकिस्तान वर्सेस चाइनीज ताइपाई का। उसी दिन अट्ठाईसवां मैच होगा साढ़े सात बजे कोरिया वर्सेस बहरीन का। और उनतीसवां तीसवां भी इवेंट होने वाला है जिसमें सिक्स चार बजे होगा सा-, अ, North Korea versus Indonesia and साढ़े सात बजे होगा थाईलैंड वर्सेस कुवैत का। ये सारा चाइना का हिसाब का टाइम है, ठीक है। And twenty six and twenty six number, seventh number match India के लिए ही होने वाला है। Women's event group B and group C का इंडिया का होगा लगभग डेढ़ बजे India versus Thailand and Cambodia versus Singapore. चलिए पच्चीसवीं की तरफ चलते हैं। 25 सितंबर को कौन से इवेंट होंगे, जिसमें 25 सितंबर को थर्टी वन मैंथ ग्रुप सी का इवेंट खेला जाएगा। शाम डेढ़ बजे हो जाएगा शुरू इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के अकॉर्डिंग उज्बेकिस्तान वर्सेस सीरिया का। 32 मैच होगा Hong Kong versus Afghanistan, 33 match होगा Palestine versus Japan. And tenth match for women's group A it's Mongolia versus Uzbekistan. Eleventh match women group D it's चार बजे होगा Bangladesh versus Vietnam. And twelfth match होगा नेपाल वर्सेस जापान, साढ़े सात बजे होने वाला है ये। एंड उसी दिन वुमेन्स ग्रुप ई के भी इवेंट होंगे जिसमें थर्टींथ नंबर का मैच होगा Morocco versus Hong Kong China and fourteen number का मैच होगा फिलीपींस वर्सेस कोरिया। चलिए अब बढ़ते हैं 27 तारीख की तरफ। 27 तारीख को भी बहुत सारे इवेंट्स हैं जो कि राउंड ऑफ 16 शुरू हो जाएंगे 27 तारीख से। राउंड ऑफ 16 में जो टीम पहुंचेगी तो दोस्तों, अ, 27 तारीख को होंगे राउंड ऑफ 16 के मेंस एंड वुमेन्स की तरफ से। अभी फिलहाल जो टीमें पहुंचेंगी उन्हीं का अंदाजा लगेगा, राइट, मेंस के लिए। लेकिन वुमेन्स के लिए Thailand versus Chinese Taipei, Singapore versus North Korea हो जाएगा 27 तारीख को। एंड 28 तारीख को देखा जाए तो वुमेन्स, अ, मेंस के राउंड 16 के ही इवेंट चलेंगे जो क्वालिफाई करेंगे, subject to be qualified. And women's की बात करी जाए तो ग्रुप ए में से साढ़े सात बजे Uzbekistan versus China, women's group D में Japan versus Vietnam, women's group E में Korea versus Hong Kong, women's group D में Nepal versus Bangladesh and group E में फिलीपींस वर्सेस मोरक्को के इवेंट होने वाले हैं। एंड 30 सितंबर की बात करें तो उसमें क्वार्टर फाइनल खेले जाएंगे वुमेन्स इवेंट के। मेंस का कोई भी इवेंट नहीं है, वुमेन्स के सारे के सारे क्वार्टर फाइनल इवेंट खेले जाएंगे। तीन पा-, जो कि तीन बजे, आठ बजे, साढ़े सात बजे एंड साढ़े चार बजे होने वाला है चाइना के अकॉर्डिंग। चलिए एक सितंबर, एक अक्टूबर को देखते हैं, quarter final three, quarter final one, quarter final two and quarter final four होने वाला है, जिसका टाइमिंग है तीन बजे, आठ बजे, साढ़े सात बजे एंड साढ़े सात बजे होने वाले हैं quarter final events. And women semifinal हो जाएगा तीन अक्टूबर को, जिसमें दो सेमीफाइनल होने वाले हैं, जिसका टाइमिंग है छह बजे एंड आठ बजे का, ठीक है। और चार अक्टूबर को देखते हैं तो men semifinal one and men semifinal two भी हो जाएगा, जिसका टाइम सेम रहने वाला है छह बजे और आठ बजे। और आगे बढ़ते हैं तो हमारे वुमेन्स का bronze medal match and gold medal match जो है वो 6 अक्टूबर को हो जाएगा, जिसमें दो में इवेंट होंगे, bronze medal and gold medal. और वो मेंस के गोल्ड मेडल और ब्रॉन्ज मेडल जो मैच है वो 7 अक्टूबर को होंगे, यानी कि, अ, 4 बजे एंड 8 बजे गोल्ड मेडल मैच होगा। तो दोस्तों ये है हमारा पूरा Schedule. अगर मैं आपको बताऊं तो 19 तारीख से लेकर 7 अक्टूबर तक, 19 सितंबर से 7 अक्टूबर तक ये पूरा इवेंट खेला जाएगा, जिसमें हम Football को एंजॉय कर सकते हैं। दोस्तों लाइव जो है स्ट्रीमिंग जो है वो मुझे नहीं लगता कि क्वार्टर फाइनल से पहले की लाइव स्ट्रीमिंग आप देख पाएंगे सभी मैचेस की, क्योंकि बहुत सारे साइमल्टेनियसली चलने वाले हैं। हर एक ही समय पर 3 से 4 मैच होंगे अलग-अलग ग्राउंड में, तो सबकी लाइव कमेंट्री शायद ही आप सुन पाएं, बट हमारे साथ आप जरूर देख सकते हैं लाइव स्ट्रीमिंग में लाइव स्कोर कार्ड के जरिए। तो दोस्तों ऐसी और अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक जरूर करें, क्योंकि आगे ऐसी और वीडियोस आपको मिलती रहेंगी। तो तब तक के लिए अलविदा लेते हैं, मिलते हैं नई वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।